तो दोस्तों यह है सेक्टर 19B वाली सोसाइटी जो डिडिगे 2021 में लिस्टेड होने वाली है जिसका ड्रॉण निकलेगा तो इसमें 3.500 फ्रेट हैं तो यह मैं आपको इंदर से नहीं इसकी लोकालिटी दिखा रहा हूं बाहर से तो आपको आइडिया लग जाएगा कि कैसा है यह देखिए और जो नाले की बात की जा रही है इसके साथ वो यह वाला ड्रेन रहा तो यहां से आपको थोड़ा और क्लेर हो जगा है यह देखिए यह नाला है और यह काफी बड़ा नाला है चोटा नहीं है उसके साथ है बिलकुल यह सोसाइटी और यह नाला ऐसे होता इदर को क्रॉस हो रहा है वो नीचे इस सेट को देख रहे हैं तो ये इसके साथ है बिल्कुल सोसाइटी है 19B इसमें साड़े दिन सो फ्रेट है इस बार तो ये आपको सराउंडिंग इसकी आइडिया लगया होगा ये आप वीडियो पूरी देखिए मैं आपको इसके बास 19B की वहाँ पे भी साड़े दिन सो मुकान है उसकी भी स्राउंडिंग दिखाता हूँ और थोड़ा प्राइजिंग के बारे में बात करेंगे हम तो ये दोस्तो सेक्टर 16B की साइट है इसमें भी साड़े दिन सो फ्लैट है और इसकी बिल्ड दस से पंदरा लाग का डिफरेंस रहने वाला है तो ये दस से पंदरा लाग महंगी रहेगी उससे तो ये इसकी सराउंडिंग है देख पाऊ रहे होंगे और इससे जो नेर्बाइट मेट्र स्टेशन है वो यह राज सामने सेक्टर 14 का मेट्रो स्टेशन वो देख रहा होगा और उसके जो पीछे है आपका और उसके पीछे है आपका वेगस मॉल ठीक है तो यह रही सोसाइटी दबारा तो दोस्तो पॉइंट जो मैं हाइलाइट करने जा रहा हूँ वो यह है अगर तो आप सेविंग परपस से यह मकान लेना चाहते हैं दोनो डोनो टू भी एच के हैं तो मेरी सलाव में यह बिलकुल गलत इनिवेस्टमेंट होगी क्योंकि डीडिये का इनलेमेंट टरम बोलूँ डीडिये का हो गए दिमाग खिराब इस बार उन्होंने 1.2 करोड सुनने में आ रहा है उसी से इसके आसपास रहने वाली है प्राइजिंग तो अगर 1.2 करोड भी रहती है तो पेपर वर्क मिलाके आपको और बाद में थोड़ा सा काम करवाके आपका 1.35 के आसपास खर्च हो जाएगा जब आप पोजेशन मतलब घर में एंटर करोगे 1.35 के आसपास खर्च हो जाएगा तो वो कोई फिजिबल मुझे नहीं लगता है अज़े इन्वेस्टमेंटर परपेज के लिए यह ठीक है इसका reason being एक तो यह सारा obviously आजकर white money वाला concept है और DDA का है तो सारा white money ही आपको show करना पड़ेगा और जब कि आप खुद भी check कर सकते हैं अभी भी द्वारिका में जितनी भी property sale होती है उसमें 25-30% black money चलती है और लोग accept करते हैं वो कैसे करते हैं मुझे idea नहीं जादा वो आप property dealer के पास जाएंगे तो आपको बता देगा और अगर कोई आपको कहे कि द्वारिका में rate बढ़ते ही बढ़ते हैं तो ऐसा बिलकुल मत मानिए आप अपनी खुदी research कीजिए आपको online survey मिल जाएंगे काफी company property वाली side हैं जिन्होंने survey करे हैं और latest trending report है द्वारिका के कुछ sector कोई बोलेगा अगर मैं द्वारिका सक्टर 12 की बात करूँ उसके rate 15 से 16 प्रसेंट गिरे हैं 2020 में और कुछ sector 19 में गिरे है सक्टर 8 में गिरे है और कुछ एक location में द्वारिका के particular sector में कुछ बड़े भी हैं यह नहीं मैं कहा रहा कि पूरे द्वारिका में कम हुए हैं या बड़े हैं बड़ के हीं किसी sector में particular कम हुए हैं और किसी में बड़े भी हैं तो आपको कोई अगर blindly बोल रहा है कि नहीं द्वारिका में rate बड़ेगा ही बड़ेगा तो मैं इसमें आपको सला दूँगा आप ज़रूर अपनी थोड़ी research करें सारा देखें उसी के बाद decision लें और बाकी अज़े आपको property का thumb rule पता है लेने से पहले कि कितना आप loan afford कर पाएंगे कितना नहीं कर पाएंगे 700 flat है कोई ज़्यादा flat नहीं है अगर कोई कहे कि नहीं ये scheme fail होगी मुझे नहीं लगता scheme fail होगी क्योंकि all over the India form सारी दुनिया भरेगी कोई सोचके कि द्वारी का दिली का address चाहिए किसी को landmark address चाहिए तो मिल जाएगा easily form भरे जाएंगे और शायद सब sale out भी हो जाएं सारे बड़ अगर आप एक medium class family से belong करते हैं और ये सोच रहे हैं कि ये wise investment है तो investment purpose से कर लेना चाहिए तो कते ही मतलीजिए आपको रहना है तो आप consider कीजिए और एजे जो मैं पहले थमरूल की बात कर रहा था कि 25% तक आपके पास down payment ready होनी चाहिए तो 1.20 एक करोड बीस लाग का 25% निकाल लीजिए उतना cash payment ready रखिए बाकि उसके बाद जो निकलेगा आप उसमे कितना loan लेना चाहते है नहीं लेना चाहते है वो आप next further आपके decision पे रहेगा कितना आपके पास liquid पड़ा है cash या कितना नहीं है बड़ अगर आप यह मान के चलेंगे कि यह 10 साल में double हो जाएगा एक 1.3 यानि कि आपको सारा pay करने के बाद registry वगारा सब कुछ करने के बाद 1.30 का आप सोच रहे होगे कि यह 10 साल के बाद 2.30 का हो जाएगा तो यह बिल्कुल भी मान के मचलिए पिछले 3-4 साल का सर्वे निकाल के देख लीजिए after the demonetization और उसके बाद थोड़े जो GST वरगारा compliance आए है द्वारिका में property इतनी जादा growth नहीं हुई है तो wisely invest कीजिए मेरा यही कहना है आपका और यह कोई छोटी amount नहीं है DDNA मेरे हिसाब से 30-35 रुबे ज़्यादा मांगे है जो बिल्कुल justify नहीं है और वो भी 2 BHK के लिए 3 BHK होता तो भी consider कर सकते थे again मैं survey की बात पर आता हूँ तो majority जो लोगों की परसंद है no doubt was 2 BHK लोग ज़दा prefer करते हैं 60% but in the same ratio 60% लोगों का मानना है कि मकान की range भी 60 लाग तक होनी चाहिए सिरफ एक क्रोड के ऊपर 19% 19-20% लोग हैं जो सेमत हैं इतना महंगा मकान लेने के लिए और वो भी जो एक से एक प्लस क्रोड खर्चने के लिए तैयार है तो उसको फिर address, locality और घर का size, quality भी वैसी ही होनी चाहिए कि आप justify कर सके उतनी बड़ी amount को ठीक है तो ये कुछ दोस्तो point है और इनका जो square foot है ये रफ दोनों ही 1100 से लेके 12.5 square foot है exactly detail जब DDA launch करेगा तब ही पता चलेगी तो ये आफ factor consider करके अपना थोड़ा research करिए मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है अपनी थोड़ी से research कीजिए property dealer या किसी के बहकावे में मत आईए और आप justify कर कर पाएं इतनी बड़ी amount 1.3 CR तभी लीजिए आपको रहना है तो लीजिए investment purpose बिल्कुल no और आपको address के लिए चाहिए अच्छी locality चाहिए उसके लिए thumbs up है उसके लिए no doubt द्वारिका में well planned सडके हैं खोला environment है grounds है पास में ये जो particular मैं site के सामने खड़ा हूं सक्टर 16 भी इसके just opposite ही national law college है दूसरी साइड इंद्रप्रस यूनिवस्टी है तो काफी अच्छी चीज़े हैं और दुनों के आसपास metro station का distance 700 से 1 km है तो वो कोई issue नहीं रहने वाल है तो last में बस यह कहना चाहँ हूँ इतनी बड़ी amount है तो आप थोड़ा अपनी R&D कीजिए किसी के बहकावे में या किसी के कहने में आके मत परचेज करना apply जुरूर करिए अगर आप इतना amount afford कर सकते हैं easily investment के लिए नहीं अगर रहना है तो ही सोचिए तो कुछ और इस पर हुआ तो मैं आवश्य ले के आऊँगा वीडियो थैंक्यू बाबाए